दोस्तों JKSSB stock assistant का पेपर कल हुआ और एग्ज़ाम होने के बाद एग्ज़ाम का एनालिसिस किया, पेपर का मतलब हमने देखा, पेपर को अच्छे से देखा। एंड इन फैक्ट उसके बाद हमने यहाँ पे अपना एक पोल भी शेयर किया, पीडीएफ भी शेयर की। तो ये आप देख सकते हैं पीडीएफ हमने शेयर की थी stock Assistant पेपर की। तो सबसे पहले अगर बात की जाए पेपर के एनालिसिस, पूरा एनालिसिस तो नहीं करेंगे आज की इस वीडियो में, हम कट ऑफ को लेके डिस्कशन करने जा रहे हैं। हम कट ऑफ डिस्कस करेंगे कि भाई एक्सपेक्टेड कट ऑफ किस रेंज में जा सकता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी नज़र अगर हम पेपर पे दौड़ाएं तो आ, कुछ चीज़ें जो है वो कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा और जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। देखिए ये जो पेपर है ये stock Assistant का लेवल फोर का पेपर है, ठीक है, लेवल फोर का पेपर था। और जो आपका वीएलडब्ल्यू का पेपर है वो लेवल टू का पेपर था, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या बता रहे हैं कि वीएलडब्ल्यू का पेपर बहुत ज़्यादा इजी था as compare to stock assistant. Stock assistant का जो पेपर आ, कल ये आया और आ, पेपर का एनालिसिस करके लोगों ने कहा कि इतना हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था, इतना ज़्यादा हम नहीं सोच रहे थे कि इतना ज़्यादा टफ पेपर आएगा या फिर मॉडरेट टू टफ आएगा। इनफैक्ट कुछ लोग तो ये मेंटेलिटी लेके गए थे कि भाई हमें पेपर जो है वो हमारा stock Assistant मतलब आ, का जो आएगा वो वीएलडब्ल्यू बेस्ड पेपर ही होगा, वैसे ही पेपर को क्वेश्चन फ्रेम आउट होंगे, वैसे ही जीएस लेवल होगा, वैसे ही मैथमेटिक्स और रीजनिंग का पोर्शन होगा। वो सारी मतलब पूरा एक काइंड ऑफ वो थॉट लेके गए थे बच्चे, वो दिमाग में वो लेके गए थे कि भाई ऐसा पेपर आएगा। बट यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ पूरा पेपर का एनालिसिस करने के बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं बताना चाहूँगा जो मेरे हिसाब से शायद इस पेपर में नहीं होनी चाहिए थी। सबसे पहली बात तो ये कि आ, सबसे पहले बात ये कि जो आपका डाटा इंटरप्रिटेशन है, डीआई आपके वीएलडब्ल्यू के पेपर सिलेबस में दिया था, लेकिन stock Assistant के पेपर में नहीं दिया था, लेकिन डीआई का एक क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे मैं आपको एक बार उस क्वेश्चन की तरफ लेना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए, ये देखिए पाई चार्ट है, ये आर्ट एंड क्राफ्ट है, स्पोर्ट्स है, साइंस और लाइब्रेरी। अब ये है मतलब ये एक डाटा इंटरप्रिटेशन वाला एक क्वेश्चन है, ठीक है। हालांकि सिलेबस में मेंशन नहीं था लेकिन पूछा गया इसमें से, ठीक है। उसके अलावा जो आ, जो मैथमेटिक्स के कुछ क्वेश्चन थे, देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है एक ट्रायंगल का, हालांकि ट्रायंगल का जिक्र कहीं नहीं था, ज्योमेट्री का जिक्र कहीं नहीं था। उसके अलावा यहाँ पे देखिए एक और ट्रायंगल का पेपर क्वेश्चन है, ये देखिए आप यहाँ पे देखिए ज़रा मैथमेटिक्स का, आ, ये आप देखिए ये ट्रायंगल का, ये ट्रायंगल का क्वेश्चन और उसके अलावा ये सर्कल्स का क्वेश्चन, यहाँ पे इस पे टेंजेंट ऑन ए सर्कल का क्वेश्चन, इसी तरह से आ, वो सरफेस एरिया वॉल्यूम्स का एक क्वेश्चन था। तो जो ओवरऑल जो सिलेबस दिया गया था stock Assistant का, stock Assistant के सिलेबस के अकॉर्डिंग तो ये पेपर मेरे हिसाब से कुछ क्वेश्चंस इसमें फ्रेम आउट नहीं थे। अब क्योंकि ये कंपटीशन है, कंपटीशन का नाम ही है, कुछ भी पूछा सकता, पूछा जा सकता है, बट उसमें भी बाउंड्री मेरे हिसाब से होनी चाहिए, बाउंड्री के अंदर पूछा जा, जाना चाहिए। तो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मुझे लगता है दोस्तों अकॉर्डिंग टू द सिलेबस जो JKSSB ने दिया था उसके अकॉर्डिंग नहीं थे, ठीक है। तो आ, अब यहाँ पे जो है वो हालांकि रीजनिंग का जो है वो अच्छा आ, ये था, रीजनिंग मैक्सिमम लोगों की अच्छी हुई है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ, अब अगर सेक्शन वाइज में बात करूँ, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ पहले, सबसे पहले आ, ये आप एक सेकंड, हाँ, चार कंपोनेंट्स थे आपके। कितने कंपोनेंट थे आपके? चार कंपोनेंट। सबसे पहला कंपोनेंट क्या था? सबसे पहला कंपोनेंट था इंग्लिश, दूसरा कंपोनेंट मैथ था, तीसरा कंपोनेंट जो है वो रीजनिंग था और चौथा कंपोनेंट था आपका जीके। देखिए आपको ये चीज़ पता होगी कि जो पेपर में कट ऑफ डिटरमाइन होता है, कट ऑफ डिटरमाइन होता है या फिर मेरिट बनता है, वो उस सेक्शन से बनता है जहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने गलती की होगी। एक चीज़ ये, दूसरी चीज़ ये कि आ, जो कट ऑफ होती है वो डिटरमाइन होती है कि मैक्सिमम बच्चा जो है वो किस रेंज में है, ठीक है। खैर वो तो मैं आगे बताऊंगा आपको, लेकिन यहाँ पे इस पेपर का एनालिसिस करने के बाद अगर बात की जाए तो मैंने क्या ऑब्जर्व किया, मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व करी, वो क्या कि जो रीजनिंग था, रीजनिंग और जीएस, रीजनिंग और जीएस इजीली डुएबल था, मैक्सिमम लोगों ने बहुत अच्छा किया है रीजनिंग और जीएस में। लेकिन जो इंग्लिश और मैथमेटिक्स का पोर्शन था थोड़ा टिपिकल था, क्योंकि इंग्लिश में बच्चे, मैंने आपको वीएलडब्ल्यू, आपको याद होगा मैंने बोर्ड पे आपको एक्सप्लेन किया था, समझाया था कि इंग्लिश के इंग्लिश के पेपर में बच्चे ब्लंडर करते हैं, गलतियां करते हैं, इंग्लिश में क्वेश्चन मतलब बच्चे बहुत गलतियां करते हैं, ग्रामर अच्छे से नहीं पढ़ा होता है, रूल्स अच्छे से पढ़े नहीं होते हैं और रूल्स के अकॉर्डिंग वो क्या कर देते हैं कि गलतियां कर देते हैं। तो इंग्लिश और आपका मैथ्स का जो पोर्शन है, जिस बंदे ने वीएलडब्ल्यू के पेपर में बहुत ज़बरदस्त मेहनत की होगी, I am sure he will be here और she will be scoring 90 plus in this paper. और लिटरली मैं बता रहा हूँ कि वो बंदे लीड ले जाएंगे जिनके ये दो सेक्शंस जो है वो बहुत तगड़े होंगे और बहुत अच्छे गए होंगे, ठीक है।
तो ये है, ये हुई आपके सिलेबस की बात। बाकी मैं आपको हर एक हर एक वीडियो में बोलता हूँ दोस्तों कि आप ऐसा किया कीजिए कि आप जो है वो जब भी किसी पेपर के लिए पढ़ना हो तो भाई मैथ्स का मतलब जो आपका एक तो मैथ्स अपना पढ़ लीजिए अपना, अगर आपका बेस स्ट्रांग नहीं है तो मैथ्स थोड़ा पढ़ लो यार, क्योंकि हर जगह मैथ आपके काम आता है और आएगा। दूसरा इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है दोस्तों, इसको सारे लोग इग्नोर करते हैं, तो इसी से जो है वो इससे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बच्चों को, इससे भी बहुत मेरिट डिसाइड होता है, ठीक है। तो हालांकि कुछ लोगों को लगता है कि हम ऐसे ही कर लेंगे बगैर रूल्स के, बगैर किसी मतलब बगैर किसी ऑर्डर के, तो लेकिन वैसे नहीं होता मेरे दोस्तों, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है जब तक आपको रूल्स प्रॉपर पता ना हो, तो बगैर रूल्स के you know you can not you will you will not be able to score good in English section. तो आ, कहीं ना कहीं ये जो है वो आ, हो सकता है। बाकी अब देखो, अगर JKSSB को मैं फाइनल कट ऑफ पे आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट बताऊंगा। इस ये जो वी एल डब्ल्यू सॉरी माफ़ कीजिएगा, जो stock Assistant का पेपर है दोस्तों, इसमें से मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो डिस्कार्ड होने हैं। JKSSB जो है वो बहुत सारे क्वेश्चंस को डिस्कार्ड कर देगा। क्यों करेगा डिस्कार्ड? क्योंकि जब बच्चों की तरफ से रिप्रेजेंटेशन जाएंगी, कुछ क्वेश्चंस तो इनफैक्ट ऐसे भी हैं जिनके जो ऑप्शंस जो है वो ऑप्शंस मैच नहीं होते, तो वो भी मैं आइडेंटिफाई करूंगा। खैर उस पर मैं एक अलग से वीडियो लाऊंगा और मैं आपको शेयर करूंगा ज़रूर, कल मैं कोशिश करूंगा, और उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको रिप्रेजेंटेशन किस क्वेश्चन पे भेजनी चाहिए JKSSB को। रिप्रेजेंटेशन भेजने के बाद फिर देखा जाएगा कि JKSSB कौन से जो पेपर है, कौन से पेपर में आई मीन फिर फिर देखा जाएगा कि मतलब कितने क्वेश्चन जो है वो डिस्कार्ड करती है JKSSB. अब असल में कट ऑफ की अगर बात की जाए तो कट ऑफ आपका, आपके जो क्वेश्चन डिस्कार्ड होते हैं उससे भी थोड़ा राइज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं दोस्तों। देखिए मान लीजिए अगर कोई अगर 90 से नीचे जो है वो कट ऑफ होने के चांसेस हैं, तो अब मान लो दस आठ दस क्वेश्चन छः सात आठ क्वेश्चन डिस्कार्ड होंगे, तो उससे तो भाई स्कोर ऊपर ही हो जाएगा और वो कट ऑफ 90 से सीधा 95 चला जाएगा। ऐसा होता है पेपर्स में, क्योंकि वो नौ नंबर, वो पाँच नंबर वो सबको मिलने हैं और वो सबको मिलते हैं फिर। तो अब यहाँ पे अगर आप कट ऑफ की बात की जाए, एक आता है ओपन मेरिट, दूसरा आता है आरबीए, तीसरा आता है एस टी एस सी, चौथा आता है ओ एस सी और पांचवा आता है ए एल सी, उसके बाद आता है पी एस पी और फिर आता है ई डब्ल्यू एस।
देखिए, सबसे पहले ईडब्ल्यूएस की अगर बात की जाए तो ईडब्ल्यूएस के बारे में लिटरली दोस्तों मैं अगर 75 भी बताऊंगा आपको, 70 भी बताऊंगा, तो इसके बारे में I can not you know I can not predict. But open merit की अगर बात की जाए, ओपन मेरिट में अगर आपकी कोई कैटेगरी नहीं है तो 87 प्लस, प्लस माइनस 5, 87 प्लस 5 नहीं, माइनस नहीं, प्लस 5, 87 प्लस 5 या फिर 87 या तो 87, तो 87 से आप मान के चलिए 87 से 92 के बीच में जो है वो इसका ओपन मेरिट का कट ऑफ जा सकता है। बाकी आरबीए में अगर आपके पास आपका 86 स्कोर है तो आप डेफिनेटली शॉर्टलिस्ट होंगे, अ, फिर चांसेस रहेंगे आपके। और उसके बाद 100%, although I may be wrong, but 86 अगर आपका आरबीए में बन रहा है तो you have a good chance. उसके बाद एस सी एस टी में, एस सी एस टी में भी मान लो फिर 82 तक, 80 82 तक, इन दोनों में 80 82 तक। उसके बाद ओ एस सी में भी 80, 82, 83 तक, इस तरह से। अ, इतना ज़्यादा तो नहीं, कम नीचे नहीं जाएगा, 86, 85, 86 के बीच में। उसके बाद पीएसपी के बारे में भी तो भाई पीएसपी और आरबीए का ऑलमोस्ट सेम सेम ही जाता है, तो पीएसपी, एएलसी और पीएसपी का सेम जाता है, तो इनका मुझे लगता है 85 के आसपास जो है वो इन दोनों का कट ऑफ जाएगा। बाकी ईडब्ल्यूएस के बारे में तो भाई 77 भी हो सकता है, 78 भी हो सकता है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस एक ऐसी कैटेगरी है जो बहुत ज़्यादा कम लोगों के पास है और आपको पता है कि बहुत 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 लेस लोगों के पास ये ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी है, तो इसमें इसीलिए कट ऑफ जो है वो आपका हर एक एग्जाम में आप देखोगे उसमें आपका कट ऑफ जो है वो लो जाता है, ठीक है। तो इसका ज़्यादा ऐसा मतलब इसका एक्चुअली क्राइटेरिया बहुत टफ है आज के टाइम पे, तो इस इसीलिए जो है वो आ, क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं हम ओपन मेरिट वालों के साथ नाइंसाफ़ी होती है। भाई एक बात बताओ, एक ओपन मेरिट वाला बंदा है जिसके जिसकी फैमिली बहुत अच्छा कमाती है, जो जिसके पास ज़मीन भी है, ज़मींदारी बहुत बहुत ज़मीन है, और वो दो तीन दो चार भाई हैं, हाँ, बहुत कुछ है उनके पास, I mean बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन ठीक है, उनके उनके भाई हैं, उनको ज़मीन है, उनके फादर साहब ने कोई गवर्नमेंट जॉब ली हुई है या कोई नॉर्मली कोई आदमी है, अच्छी लाइफ जीते हैं, तो you are not going to get any sort of you know ना कैटेगरी। आप वहीं पे देखोगे अगर आप कोई गरीब आदमी है, गांव में गांव में पला बड़ा है, आगे बाहर नहीं गया सिटी में, उसको ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं मिली हैं और गांव के बाहर कभी गया नहीं है, गरीब है, उतनी ज़्यादा फैमिली इनकम नहीं है, ज़मीन भी उतनी ज़्यादा नहीं है, तो वैसे लोगों को अगर भाई कैटेगरी मिलती है या वैसे लोगों को अगर चांस मिलता है तो भाई वैसे लोग आगे जाने चाहिए। नहीं तो फिर जो बड़े-बड़े शहरों में रहने वाले लोग होते हैं, पढ़ने वाले लोग होते हैं, वो तो फिर वही सारी की सारी सीट्स लेके जाएंगे अगर रिजर्वेशन सिस्टम ख़त्म हो गया तो।
वेल, मेरे हिसाब से ये अच्छी चीज़ है रिजर्वेशन होना। S C S T category वाले लोगों के लिए भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि S C S C S C S T category वाले लोग भी बहुत ज़्यादा, बहुत मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जो बहुत ज़्यादा डिज़र्विंग होते हैं। और मेरी नज़रों में तो भाई ठीक है, आपको अपनी मेहनत करनी है, अगर आपको कोशिश कर, अगर आप कोशिश करते हैं तो आप ओपन मेरिट में भी ले सकते हैं, ठीक है। बाकी ये था मेरा एक कट ऑफ प्रिडिक्शन। आपकी क्या राय है, आपका क्या स्कोर आ रहा है, वो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मेरे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करें, मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरे YouTube channel the exam counsellor को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पे दबाएं। बाकी अपना कमेंट अपने हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।